हेलो एवरीवन, नमस्कार। मैं रक्षित गुर्जर स्वागत करता हूं आप सभी का AKSHVAAT के यूट्यूब चैनल पर। सो आज की वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे Economics क्लास ट्वेल्थ का हमारा चैप्टर नंबर नाइन, जिसका नाम है न्यून मांग और अधिमांग की समस्या। इससे पिछली वाली वीडियोस में हमने देखा था कि पूर्ण रोजगार संतुलन क्या होता है, अल्प रोजगार संतुलन क्या होता है, दोनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है, उसको भी हमने देखा था पिछली वीडियो में। I hope वो सारी वीडियो आपने देख ली होगी। वो सारी वीडियो आपको मिल जाएगी AKSHVAAT के यूट्यूब चैनल पर ही। आज की जो हमारी वीडियो होगी वो होगी बेरोजगारी के प्रकार के बारे में। ये सारी इंफॉर्मेशन चैप्टर के स्टार्टिंग में दे रखी है। जब आप बुक के अंदर ही चैप्टर पढ़ोगे तो आपको पहले पूर्ण रोजगार संतुलन, फिर अल्प रोजगार संतुलन, फिर बेरोजगारी के कितने टाइप्स होते हैं, फिर पूर्ण रोजगार का मतलब क्या होता है, तो ये सारी चीजें बता रखी है। तो स्टार्टिंग हम इन सब चीजों से ही करेंगे और उसके बाद में न्यून मांग और अधिमांग क्या होता है उनको नेक्स्ट वीडियोस में समझेंगे और उन समस्या को कैसे सुलझाया जाता है उसको भी समझेंगे नेक्स्ट वीडियोस में। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आज की वीडियो को। बेरोजगारी के प्रकार। बेरोजगारी के तीन प्रकार बताए गए आपकी बुक के अंदर। सबसे पहला होता है ऐच्छिक बेरोजगारी, सेकंड होता है अनैच्छिक बेरोजगारी, तीसरे नंबर पे आता है प्राकृतिक बेरोजगारी। बेरोजगारी जो होती है प्राकृतिक बेरोजगारी, उसमें आता है संघर्षात्मक और एक आता है संरचनात्मक। ये इसके दो सब पार्ट है प्राकृतिक बेरोजगारी के। आपको सबसे पहले समझना होगा बेरोजगारी होती क्या है। बेरोजगारी का मतलब होता है एक ऐसी सिचुएशन जब कुछ लोग हैं वो काम करना चाहते हैं लेकिन उनको काम नहीं मिल पाता है, तो ऐसी सिचुएशन को हम बोलते हैं कि वो बेरोजगारी की सिचुएशन है। क्योंकि जो लोग काम करना चाहते हैं और वो काम करने की योग्य है, यानी कि उनके अंदर एबिलिटी वो काम करने की, तो इन पर्सन को काम नहीं मिल पा रहा है तो ये बेरोजगार है। ये एक सामान्य भाषा में है, लेकिन अर्थव्यवस्था के अंदर तीन तरीके की बेरोजगारी बताई गई है, तो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। सबसे पहली वाली को समझते पहले ऐच्छिक बेरोजगारी। इसके नाम से पता चल रहा है ऐच्छिक यानी कि अपनी इच्छा से। तो अपनी इच्छा से कुछ लोग बेरोजगार रहना चाहते हैं, यानी कि या तो उनके अंदर वो काम करने की योग्यता नहीं होती या फिर वो उस काम करने के इच्छुक नहीं होते। और जो प्रचलित मजदूरी दर होती है, यानी कि जो एक पैसा मिलता है, जो सैलरी मिलती है, उस सैलरी पर वो लोग काम करना नहीं चाहते हैं। तो जब प्रचलित मजदूरी दर पर कुछ लोग काम करने के लिए तैयार नहीं होते उसे ऐच्छिक बेरोजगारी कहते हैं। प्रचलित मजदूरी दर का मतलब होता है एक ऐसी मजदूरी दर जो उस टाइम पर चल रही होती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई मजदूर है वो आज के टाइम में एक दिन काम करेगा तो उसको कितना पैसा मिलेगा, तो वो होता है मजदूरी दर। इसको हम एक सामान्य भाषा में भी समझ सकते हैं, जैसे कि एक टीचर है तो उसको कितने पैसे मिलने चाहिए, तो वो हो जाएगा प्रचलित मजदूरी दर। यहाँ पर मजदूरी दर का मतलब सैलरी भी होता है, तो ये नहीं है मजदूरी का मतलब सिर्फ मजदूरों के लिए ही है। ये जो प्रोफेशन होते हैं जैसे टीचिंग का, लॉयर का, जो भी प्रोफेशन है उसके लिए सैलरी के लिए भी इस्तेमाल होता है। तो जब प्रचलित मजदूरी पर या प्रचलित सैलरी पर कुछ लोग काम करने के लिए तैयार नहीं होते तो उसको ऐच्छिक बेरोजगारी कहते हैं।
नेक्स्ट पे आ जाती है इसकी अनैच्छिक बेरोजगारी। जब कुछ लोग प्रचलित मजदूरी दर पर काम करने के लिए तैयार तो होते हैं, लेकिन उन्हें काम नहीं मिल पाता है। ये सिचुएशन बहुत ज्यादा पाई जाती है अर्थव्यवस्था के अंदर कि जो कुछ लोग उनके अंदर एबिलिटी है काम करने की, यानी कि वो योग्यता है काम करने की, उनको काम करने के वो इच्छुक भी है, जितना पैसा उनको मिल रहा है उस पैसे में वो काम करने के लिए तैयार भी है, लेकिन उनको काम नहीं मिल रहा है, उसको हम अनैच्छिक बेरोजगारी कहते हैं। अर्थव्यवस्था में ये कब होता है? जब लोगों को पर्याप्त रोजगार के अवसर नहीं मिल पाते, यानी कि लोगों के पास में अपॉर्चुनिटी नहीं होती है काम करने की, उनको काम नहीं मिल पाता है, तो अनैच्छिक बेरोजगारी पाई जाती है। थर्ड नंबर पे आती है प्राकृतिक बेरोजगारी। ये बेरोजगारी की एक न्यूनतम दर होती है। प्राकृतिक का मतलब क्या होता है? एक नेचुरल चीज जो हमेशा पाई जाए। तो प्राकृतिक बेरोजगारी बेरोजगारी की वो न्यूनतम दर होती है, यानी कि वो हमेशा एक स्टेट होती है जो हमेशा अर्थव्यवस्था में पाई जाएगी ही जाएगी। ये किस कारण से होता है? ये इस कारण से होता है जब जैसे फॉर एग्जांपल एक पर्सन है, वो अभी कंपनी में काम कर रहा था किसी में भी, एग्जाम्पल के लिए वो एबीसी कंपनी में काम कर रहा था, एबीसी कंपनी में उसको पैंतीस हजार रुपये मिल रहे थे। अब उसको कहीं से एक्स वाई जेड कंपनी से एक और वो आया ऑफर कि आप अगर हमारे यहाँ काम करोगे तो आपको फिफ्टी थाउजेंड मिलेंगे, यानी कि पचास हजार मिलेंगे। तो पैंतीस हजार की नौकरी क्यों करेगा? वो पैंतीस हजार की नौकरी छोड़ के पचास हजार की नौकरी के लिए अप्लाई कर देगा। तो जो टाइम उसको उस नौकरी को छोड़ा और जो उसको उस नौकरी दूसरी वाली में जो एक्स वाई जेड कंपनी उसमें काम करने के लिए वो गया, तो दोनों के बीच में अगर बीस दिन का, पच्चीस दिन का, तीस दिन का जो भी टाइम पीरियड लगेगा, तो उस टाइम को हम कैलकुलेट करते हैं कि प्राकृतिक बेरोजगारी में, यानी कि एक ऐसा टाइम पीरियड होता है दोनों के बीच में। ऐसा तो नहीं है कि आज शाम को नौकरी छोड़ी सुबह ही नौकरी ज्वाइन कर ली है, उसके बीच में थोड़ा बहुत टाइम लग जाता है, उनका इंटरव्यू होता है या जो भी प्रोसेस होती है उसके अकॉर्डिंग जो टाइम कंज्यूम होता ही है। तो एक काम से दूसरे काम में जाने के बीच में जो भी टाइम लगता है, तो ऐसा हमेशा अर्थव्यवस्था में होता है। बहुत सारे लोग होते हैं, बहुत सारे प्रोफेशन होता है, कोई किसी काम को छोड़ के किसी कंपनी में जाता है, कोई दूसरा किसी और रीजन से किसी काम को छोड़ के दूसरी कंपनी में आता है। तो ये हमेशा से अर्थव्यवस्था में चलता रहता है। तो बेरोजगारी की कुछ ना कुछ न्यूनतम दर हमेशा ही पाई जाएगी अर्थव्यवस्था के अंदर, उसको प्राकृतिक बेरोजगारी कहते हैं। एग्जाम्पल हमने यहाँ पर देख लिया है। इसके दो सब पार्ट होते हैं, यानी कि प्राकृतिक बेरोजगारी के दो और पार्ट है, एक है संघर्षात्मक बेरोजगारी, एक है संरचनात्मक बेरोजगारी। संघर्षात्मक बेरोजगारी किस कारणों से होती है? जैसा हमने अभी समझा था कि एक काम से दूसरे काम में जो लोग जाते हैं, दोनों काम के बीच में जो भी टाइम पीरियड लगता है उसको जब हम कैलकुलेट करते हैं तो संघर्षात्मक बेरोजगारी होती है। या फिर जब मशीन टूट फूट जाती है तो थोड़े टाइम के लिए बोल देते हैं कि अभी मेंटेनेंस हो रही है मशीनों की, तो आप थोड़े दिन के लिए छुट्टी पर हो, तो उस टाइम के लिए क्या होगा, मजदूरों को छुट्टी मिल गई है तो उनकी सैलरी कट जाएगी, तो ऐसा माना जाएगा कि वो थोड़े दिन के लिए बेरोजगार है। तो ये होता है संघर्षात्मक बेरोजगारी, जब कुछ लोग एक काम को छोड़कर दूसरे काम में जाते हैं तो उसके बीच में जो टाइम लगता है। दूसरा, जब मशीनों की टूट फूट होती है। तीसरा हो सकता है जैसे कच्चा माल नहीं आया है तो उनसे बोल देंगे अभी तो कच्चा माल आया नहीं है, तो जब कच्चा माल आ जाएगा हम आपको बुला लेंगे और तब आप काम करोगे। तो ये सारे रीजन होते हैं संघर्षात्मक बेरोजगारी के।
नेक्स्ट पे संरचनात्मक बेरोजगारी। अब संरचनात्मक बेरोजगारी का मतलब समझो, संरचना का मतलब क्या होता है? एक स्ट्रक्चर, तो एक स्ट्रक्चर फॉलो किया जाता है जब भी रोजगार होता है। जैसे कि आपने आज से दस साल पहले देखा होगा, दूसरे टाइप के फोन चलते थे पंद्रह साल पहले के जो छोटे होते थे जिनको बोलते थे कीपैड वाले फोन। तो यानी कि उनमें कीपैड होता था, स्क्रीनिंग की कोई वो नहीं होता था, कैमरा वैमरा कुछ नहीं होता था। तो उनमें क्या होता था, वो खाली कॉलिंग के लिए होता था, इनकमिंग आउटगोइंग कॉल होती थी उस पर, बस काम खत्म। तो अब एग्जाम्पल के लिए जो वो फोन थे, अब उस फोन कंपनी में जो भी लोग काम कर रहे थे उनको पता है कि ये फोन कैसे बनाया जाएगा, इस फोन में अगर कोई दिक्कत आएगी तो उसको कैसे सही किया जाएगा, इस फोन को कैसे कैसे यूज किया जाएगा। तो जो भी बहुत सारी चीजें होती है, उसका चार्जर कैसे बनाया जाएगा, उसकी सिम कैसे लगेगी, जो उसके छोटे छोटे पार्ट है उसके बारे में जानकारी, तो ये सारी चीजें उनको पता थी। तो ये उसकी संरचना के ऊपर हो गई बात। अब जैसे जैसे टाइम बदला तो बड़े बड़े फोन आ गए सबके पास में, आजकल एंड्रॉयड फोन यूज कर रहे हैं हर कोई। तो एंड्रॉयड फोन आने से जो पहले वाले फोन थे कीपैड वाले वो बदल गए। जो मजदूर पहले काम कर रहे थे, यानी कि जो लोग पहले काम कर रहे थे कीपैड वाले फोन बनाने में, अब उनके लिए जो संरचना में परिवर्तन हुआ, यानी कि जो स्ट्रक्चर है वो बदल गया, काम करने का तरीका बदल गया, तो उनको पता ही नहीं कैसे काम होगा इसमें। तो सन इस इस वजह से जो भी बेरोजगारी होती है तो उसको संरचनात्मक बेरोजगारी कहते हैं। यानी कि जब भी संरचना बदलने से बेरोजगारी उत्पन्न होगी तो संरचनात्मक बेरोजगारी होगी। इसमें क्या क्या चीजें आ जाती है, जब टेक्नोलॉजी बदल जाती है। इसका बेस्ट एग्जांपल जैसे मैंने आपको बताया, पहले कीपैड वाले फोन यूज होते थे, आजकल एंड्रॉइड फोन यूज होते हैं। तो कीपैड वाले फोन को बनाने में जो इंजीनियर लगेंगे या जो भी पर्सन उसको बनाएगा तो उसको सारी चीज नॉलेज होगी पिछले वाले की। लेकिन जो एंड्रॉइड फोन अब बनाने लगे तो उनके बारे में उनको कम नॉलेज होगी। तो टेक्निक जो टेक्नोलॉजी वो बदल गई। तो जब टेक्नोलॉजी बदलने से बेरोजगारी उत्पन्न होती है तो उसको संरचनात्मक बेरोजगारी कहते हैं। नेक्स्ट पे आ जाता है जब श्रमिकों के पास नए उद्योग की निपुणता ना हो, यानी कि उनको जो नया उद्योग है उसके बारे में कोई योग्यता ही नहीं है उनके अंदर कि एंड्रॉइड वाले फोन है उनको कैसे बनाना, वो कैसे ऑपरेट करे जाएंगे, उनके अंदर जो भी सॉफ्टवेयर है वो कैसे इंस्टॉल होगा, तो इन सब की उनके अंदर नॉलेज नहीं है, निपुणता नहीं है, तो उसकी वजह से वो लोग बेरोजगार हो जाएंगे। तो जब भी अर्थव्यवस्था में संरचना की वजह से यानी कि स्ट्रक्चर की वजह से बेरोजगारी उत्पन्न होती है, ये हो सकती है कि निपुणता की कमी हो श्रमिकों के अंदर, दूसरा हो सकता है टेक्नोलॉजी में परिवर्तन हो जाए, तो उसको हम संरचनात्मक बेरोजगारी के अंतर्गत शामिल करेंगे। संघर्षात्मक बेरोजगारी, मशीनों की टूट फूट, कच्चा माल एक जगह से दूसरी जगह जाने में जो भी टाइम पीरियड लगता है उसको कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पर हमारी ये वाली वीडियो हो जाती है कंप्लीट, जिसमें हमने बेरोजगारी के टाइप्स को समझा है। I hope ये सारी वीडियो आपको समझ में आई होगी। फर्दर रिवीजन के लिए आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो, जिसका यूज आप आगे आने वाले अपने उसमें कर सकते हो और इन सब पॉइंट्स को अपने नोटबुक के अंदर लिख सकते हो। तो इसी के साथ मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो सीरीज में। तब तक के लिए खुश रहे, स्वस्थ रहे और जुड़े रहे AKSHVAAT के साथ। जय हिंद, जय भारत।